आज हम लेकर आए हैं Gujiya recipe. आप Gujiya बहुत खाए होंगे, मावे वाला, सूजी वाला या फिर आप चाशनी वाले भी Gujiya खाए होंगे, पर इस तरह की Gujiya आप नहीं खाए होंगे। आज जो हम Gujiya बनाएँगे ना इसमें मावा होगा, ना ही सूजी, ना ही चाशनी, फिर भी बहुत स्वादिष्ट बनेगा और ये Gujiya आपके होली में जान ला देगा। तो हेलो नमस्ते, मैं संजू, आप सभी का स्वागत है हमारे फौजी सिस्टर किचन में। चलिए हम इसे बनाना फटाफट शुरू करते हैं। इसके लिए हमने एक कप नारियल बूरा, एक गिलास दूध, फुल क्रीम दूध है, एक कप चीनी, आधा कप यहाँ पर हमने लिया है मिल्क Powder, थोड़े से कटा हुआ काजू बादाम और आधा कप रिफाइंड तेल। तो चलिए एक बाउल बड़ा सा ले लिए हैं हमने, उसमें आधा के जी यहाँ पर हम डाल देंगे मैदा। साथ ही इसमें हम डालेंगे जो हमने लिया है आधा कप रिफाइंड तेल लिए है वो, आप इसकी जगह पे बटर या इस तरह से हाथों से इसे मसलते हुए जो बचा हुआ हमारा रिफाइंड तेल था उसे भी हम इसमें अच्छे से डाल करके और फिर दोनों हाथों से इसे अच्छे से मसलेंगे। तो देख सकते हैं जितने अच्छे से हमने आटे को मलेंगे Gujiya उतना ही खस्ता और उतना ही क्रिस्पी बनेगा। तो इसे देखिए इस तरह से अच्छे से आटे को मसलना है ताकि बहुत अच्छे से आपस में आटे जुड़ जाए। तो एक बार हम इसे चेक कर लेंगे। तो देखिए हाथ मुट्ठी में इस तरह से बांधेंगे तो आपस में जुड़ा हुआ ये महसूस होगा, देख सकते हैं। तो इस तरह ही आटे चाहिए। चलिए आटे को हम तीन भाग में बांट लेते हैं, क्योंकि आपने देखा होगा कि हम कलरफुल Gujiya बनाएंगे तो अलग-अलग कलर के आटे को चाहिए हमें। तो तीन भाग में हमने आटे को बांट लिया है। तो दो भाग हम निकाल लेंगे, एक भाग को बिना कलर के गूँथ लेंगे। तो एक भाग हम इसमें रहने दिए हैं। और देखिए मैंने यहाँ पर एक गिलास पानी लिया है, इसे हम थोड़े-थोड़े डाल करके अच्छे से गूँथेंगे। इसमें बहुत ज़्यादा पानी नहीं चाहिए। ये थोड़े से आटे सख्त यानी कि टाइट गूँथे जाते हैं। रोटी जो नॉर्मल हम डो बनाते हैं रोटी के लिए उससे टाइट होता है, तभी ये अच्छे क्रिस्पी Gujiya बनेंगे। अगर आपके आटे सॉफ्ट हो जाएंगे तो तेल में डालते ही आपकी Gujiya ऊपर आने लगेंगे फूल के। तो आधे हमने जो बचा हुआ था उसमें से हम आधे आटे ले लिए हैं। इसमें हम ब्लू कलर जेल कलर डाल रहे हैं। अगर आपके पास पाउडर कलर है तो उससे Gujiya बहुत ही अच्छे आटे गुथ जाएंगे, यानी वो आटे में बहुत अच्छे से मिक्स हो जाता है पाउडर वाला कलर। तो आटे में हम अच्छे से कलर को मिक्स कर लेंगे और फिर थोड़े-थोड़े पानी डाल के इसे हम गूँथ लेंगे।
तो इस तरह से बिल्कुल थोड़े थोड़े पानी डाल के इसे अच्छे से गूँथ लीजिएगा। मसल मसल के इसे हम अच्छे से गूँथ लेंगे। ये थोड़े से आटे गूँथने में थोड़ा सा मुश्किल होता है क्योंकि ये टाइट गूँथा जाता है, इसलिए तो हमने ब्लू वाले आटे गूँथ लिए हैं। और हम अब दूसरे जो थोड़े से बचे हुए आटे थे उसमें हम यहाँ पर ऑरेंज कलर डालेंगे। आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी कलर चूज कर सकते हैं फ्रेंड। अगर आपके पास पाउडर वाला कलर है तो उससे ये बहुत अच्छे से आटे को हैंडल करना हो सकता है, क्योंकि आटे में पाउडर वाला जो फूड कलर होता है वो आराम आराम से मिल जाता है। मेरे पास पाउडर वाला कलर नहीं था तो मैंने यहाँ पर लिक्विड कलर ही लिया है। तो देख सकते हैं इस तरह से हमने तीनों आटे को गूँथ के रेडी कर लिया है। तो इसे हम ढक करके आधे घंटे के लिए रेस्ट करने के लिए रख देते हैं। तब तक हम स्टफिंग की तैयारी कर लेते हैं।
तो स्टफिंग की तैयारी करने के लिए मैंने यहाँ पर एक पैन लिया है, उसमें एक कप चीनी जो लिया था उसे डाल देंगे। हमने पैन में कुछ भी नहीं डाला है, ना पानी ना तेल, कुछ भी या घी भी नहीं डाला है। बस चीनी डाल करके इसे हाई फ्लेम पे थोड़े मेल्ट होने दें।
तो देख सकते हैं यहाँ पर चीनी मेल्ट होना स्टार्ट हो गया है। जब हम इसे टर्न कर रहे हैं तो इजली ये मूव कर रहा है, देख सकते हैं। तो अब हम इसे चलाना स्टार्ट कर देंगे। अब हम गैस की फ्लेम यहाँ पर मीडियम कर लेंगे, हाई से मीडियम कर लेंगे और मीडियम फ्लेम पे इसे मेल्ट होने देंगे। तो देख सकते हैं ये फटाफट चीनी मेल्ट हो गया है, कैरेमल बन गया है। तो अब हम इसमें डालेंगे दूध। तो आप सोच रहे होंगे संजू क्या कर रही है, चीनी को बर्बाद कर रही है और दूध भी। तो बिल्कुल नहीं, ऐसा नहीं है। इसमें चीनी का कैरेमल बन चुका था, दूध ठंडा था, इसकी वजह से ऐसा हुआ है। पर इसे तीन से चार मिनट इसे पकाइएगा, ये बहुत ही आराम से दूध के साथ मिक्स हो जाएगा। और ऐसे करने से जो हम मावे के जैसा टेक्सचर बनाएंगे ना, उस पर काफ़ी अच्छा टेस्ट आएगा। इसे चलाते हुए पाँच मिनट में अच्छे से मेल्ट हो जाएगा चीनी। तो यहाँ पर चीनी मेल्ट हो गया है। मैंने यहाँ पर जो दूध यानी मिल्क पाउडर लिया है उसे हम डाल देंगे। इसमें अभी थोड़े से गांठ दिख रहे हैं, पर जैसे जैसे इसे हम मिक्स करते जाएंगे ये ईजिली इसमें मिक्स होते जाएगा। तो देख सकते हैं यहाँ पर अच्छे से दूध पाउडर जो था, मिल्क पाउडर, वो अच्छे से यहाँ पर मिक्स हो गया है। तो अब हम यहाँ पर डाल देंगे नारियल बूरा। तो मैंने यहाँ पर एक कप नारियल बूरा लिया है, इसे इसमें डाल देंगे और इसे हम मीडियम फ्लेम पर सात से आठ मिनट अच्छे से पका लेंगे। तो देखिए यहाँ पर छः मिनट बाद का रिजल्ट है, ये काफ़ी थिक हो गया है, पर इसे हम और पकाएंगे। मुझे ऐसा नहीं चाहिए, थोड़ा और थिक चाहिए। तो देखिए यहाँ पर थोड़े से गैस के फ्लेम हमने लो कर लिए हैं, क्योंकि मीडियम फ्लेम पे ये थोड़े से चांसेस है जलने का। अब हम यहीं पे डाल देंगे जो काजू और बादाम को लिए थे हमने, तो उसे क्रश करके लिए थे हमने, यहाँ पर इसे डाल करके और अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स करते हुए इसे हम एक से दो मिनट और पका लेंगे। तो यहाँ पर हो गया है अच्छे से ये रेडी, देख सकते हैं इकट्ठा हो रहा है एकदम से, जैसे हम बर्फ़ी बनाते हैं ना वैसे वाले टेक्सचर में आ गया है। तो बस हम इसे
एक प्लेट में निकाल लेंगे।
तो इस तरह से प्लेट में निकाल लेंगे। जैसे जैसे ठंडा होता जाएगा थोड़ा सा और सेट हो जाएगा। चलिए आगे के प्रोसेस करते हैं हम। तो अब हम तब तक यहाँ पर रोटियाँ बेल लेते हैं, यानी पूरी बेल लेते हैं। तो सबसे पहले हमें Gujiya को सेट करने यानी सील करने के लिए चाहिए थोड़े से मैदा का घोल। तो हमने दो चम्मच मैदा लिया है, उसमें थोड़े से पानी डाल करके इसे घोल लेंगे। देख सकते हैं इस तरह का घोल रेडी हो गया है। इसे हम साइड कर लेते हैं और तीन कलर के आटे को हम छोटे-छोटे पेड़े बना लेते हैं। तो हमने तीनों आटे में से पेड़े बना लिए हैं। यहाँ पर हम एक रोटी जैसे बेल लेंगे, पर रोटी से पतला, यानी कि जो हम रोटी नॉर्मल रोटी बनाते हैं उससे इसे पतला बेलना है, क्योंकि इस पर थ्री लेयर लगेंगे तो थोड़ा सा मोटा हो ही जाएगा ये। तो यहाँ पर हमने तीनों रोटी को अच्छे से बेल लिया है। तो जो ब्लू कलर है और ऑरेंज कलर है इसे हम कट कर लेंगे इस तरह से पिज़्ज़ा कटर से। आप चाहे तो इसे चाकू से भी इजीली कट कर सकते हैं। तो लंबे लंबे स्लाइस में इस तरह से इसे कट कर लेना है। तो इस तरह से हमने कलरफुल रोटी को कट कर लिया है। जो हमने प्लेन पूरी रेडी किया है उसके ऊपर हम ब्लू कलर को अच्छे से इस तरह से सेट करेंगे। तो इस तरह से आप फटाफट इसे सेट कर लीजिएगा।
तो ब्लू कलर हमारा सेट हो गया है, अब बारी आ गई है ऑरेंज कलर सेट करने की। तो देख सकते हैं एक लेयर जब आप इसे सेट करेंगे बस उसमें ही मुश्किल आएगा, पर उसके बाद ये ईजिली सेट हो जाएगा। तो देख सकते हैं यहाँ बंद गया है। तो इसे क्या करना है, अपोजिट डायरेक्शन में, यानी एक अप एक डाउन करके इस तरह से ऑरेंज कलर को डालना है ब्लू कलर के ऊपर से। देख सकते हैं डिज़ाइन बनना है बहुत आसान और बच्चे को खूब पसंद आता है ये कलरफुल Gujiya. ऊपर से अगर Gujiya में डिज़ाइन हो तो फिर पूछिए मत कि बच्चे कितने मांग मांग के इसे बार बार खाएंगे। ये HOLI SPECIAL RECIPE है, कलरफुल होली में कलरफुल Gujiya तो बनता है फ्रेंड। तो एक बार आप इस तरह से ज़रूर बनाइए और यकीन मानिए अगर आप जिसे भी ये Gujiya देंगे हर कोई ये ज़रूर पूछेगा आपसे कि ये Gujiya आपने कैसे बनाया है। तो देखिए यहाँ पर हमने इसे पूरी डिज़ाइन बना लिया है। तो अब इसे कट करने की बारी है। कट करने के लिए आप इस तरह के कोई कटोरी या ग्लास ले सकते हैं, जैसा आपको जित-, जैसा साइज़ चाहिए। तो मैंने यहाँ पर कटोरी ले लिया है, बस इसे कट कर लेंगे। देखिए कितना प्यारा सा डिज़ाइन बन के रेडी हो गया है। ये जो थोड़े बहुत कलरफुल आटे हैं ना, इसे हम कलर वाइज सेट कर लेंगे, यानी कि अलग कर लेंगे। इसे हम आगे यूज करेंगे। तो चलिए अब स्टफिंग करने की बारी आ गई है। तो इसमें हम थोड़े से जो हमने मावे का टेक्सचर में बनाया है ना, ये मावे, इसे हम थोड़े से इस Gujiya के ऊपर डालेंगे और इसे फटाफट सील कर देंगे। तो जो मैंने मैदे का घोल बनाया है उसे हम किनारे किनारे पर लगा लेंगे और इसे इस तरह से सेट कर लेंगे। इस तरह के मैदे का घोल बनाकर अगर आप Gujiya सेट करेंगे तो Gujiya बहुत ही अच्छे से सेट हो जाएगा और वो बाहर मावा नहीं निकलेगा। तो देख सकते हैं कितना प्यारा, कितना सुंदर सा Gujiya बन करके रेडी हो गया है। तो ये Gujiya हम और बना करके आपको दिखाते हैं कि ये कैसे सेट किया जाता है। देख सकते हैं इसे सेट करना बहुत आसान है और बहुत ही सुंदर ये Gujiya का कलर आता है बनने के बाद, और बनाते टाइम भी बहुत सुंदर लगता है। तो चलिए इसे भी हम फटाफट कट कर लेते हैं। बनाना है बहुत आसान। इसे बनाने के लिए हमें कोई भी अलग से कोई डिज़ाइन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, हाथों से ही बहुत सुंदर डिज़ाइन बन जाता है। तो कुछ Gujiya हमने नॉर्मल सिंपल कलर का इस तरह से कलरफुल Gujiya बनाया है, तो इसमें हम सुंदर से हाथ से डिज़ाइन देंगे। तो देख सकते हैं इसे कैसे डिज़ाइन देना है, इस तरह से फोल्ड करते जाना है और फटाफट ये डिज़ाइन सुंदर सा बन के रेडी हो जाएगा। तो बहुत कम टाइम में बहुत सारा Gujiya हमने बना करके रेडी कर लिया है और बहुत सुंदर। तो चलिए इसे फ्राई करते हैं। फ्राई करने के लिए हमने यहाँ पर कढ़ाई ले लिया है। मैं यहाँ पर ले रही हूँ रिफाइंड तेल, आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी तेल ले सकते हैं, पर ध्यान रहे इसमें सरसों तेल नहीं लीजिएगा वरना आपकी Gujiya का टेस्ट बिल्कुल ख़राब हो जाएगा। तो थोड़े से हम यहाँ पर आटे डाल के चेक कर लेंगे। हमें तेल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं चाहिए, बस उसमें आटे डालने के बाद बबल्स आना स्टार्ट हो जाए, बस इतना ही चाहिए। तो Gujiya को हम इसमें इस तरह से डाल देंगे। एक साथ बहुत सारा Gujiya इसमें नहीं डालिएगा वरना पलटने टाइम में टूटने का संभावना हो सकती है। आप अगर इस Gujiya को घी में फ्राई करते हैं तो ये Gujiya का टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो Gujiya को हम अच्छे से पहले फ्राई होने देते हैं, फिर अलट पलट के इसे अच्छे से सेक लेंगे।
इस Gujiya को फ्राई करने के लिए गैस का फ्लेम यहाँ पर लो टू मीडियम रखें और इसे आठ से दस मिनट आराम से पकने दें, तभी ये बिल्कुल क्रिस्पी और क्रंची बनेगा। तो इसे अलट पलट कर हमने दस मिनट के लिए इसे फ्राई कर लिया है। ये बहुत अच्छे से पक गया है और काफ़ी क्रिस्पी हो गया है। तो चलिए इसे फटाफट हम निकाल लेते हैं। तो देख सकते हैं फ्रेंड कितना सुंदर लग रहा है, लग रहा है ना, देखते ही इसे मैं खा लूँ। तो बस इसे ज़रूर आप बनाइए इस होली में। और आपका Gujiya कैसा बना कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ताकि इस तरह की वीडियो हम जब भी आपके साथ शेयर करें तो सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन जाए। तो सेम बाकी की बैच भी हम फ्राई कर लेंगे। देख सकते हैं कितना जल्दी और कितना सुंदर Gujiya बन करके रेडी हो गया है। तो अब बारी आ गई है सर्व करने की। तो आधा के जी आटे से हमने यहाँ पर टोटल तीस पीस Gujiya बना लिए हैं और हमने तीन से चार पूड़ी भी बनाए हैं साथ में। कलरफुल पूड़ी हमारे बच्चे कह रहा था मम्मा कलरफुल पूड़ी खाना है, तो उसके लिए हमने कलरफुल पूड़ी बनाए थे। तो चलिए एक Gujiya को तोड़ के देखते हैं क्रिस्पी है कि नहीं। तो देखिए कितना क्रिस्पी अंदर से भी बना है और एकदम से जो हमने बनाया है ना अंदर का स्टफिंग बनाया है एकदम मावे जैसा लग रहा है, लग रहा है ना कि बिल्कुल मावा ही है और खाने में भी एकदम मावे जैसा लगेगा फ्रेंड। तो देख सकते हैं फ्रेंड, हमारा वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं नई वीडियो नई रेसिपी के साथ। तब तक आप लोग खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, अपने परिवार का ध्यान रखिए और इस होली में खूब सारा एंजॉय कीजिए।